कस्टमर केर में आपका स्वागत है हाँ जी थैंक्यू थैंक्यू जी बताइए मैं आपकी क्या साहता कर सकती हूँ हाँ जी आप हमसे शादी करेंगी जी सर आपने गलत नंबर डाइल किया है नाही नाही मैंने सही नंबर लगा है क्या आप हमसे शादी करेंगी? जी मैं शादी में बिल्कुल इंट्रेस्टेड नहीं हूँ अरे तनिक सुन तो लीजिए अरे हम आपको आफर देते हैं अगर अरेंज मेरेज करेंगी ना तो हनीमन स्विजर लैंड में और लव मेरेज करेंगी ना तो हनीमन पैरिस में तेखे मैं आपसे शादी करना ही नहीं चाहती हूँ तो आप आप आफर क्यों दे रहे हो? अच्छा हम आपको दूसरी आफर देते अगर नॉर्मल मेरेज करेंगी ना तो दो लाक रुपे खर्चा होगा और कोड मेरेज करेंगी ना तो सिर्फ दो हजार रुपे में कहा हो जाएगा? आपको समझ में नहीं आ रहा है मुझे आपसे शादी करने में कोई इंट्रेस नहीं है अच्छा हब समझा हमार दर्द जब हमें कोई इंट्रेस नहीं होता ते भी फिजूल के कॉल करके हमें घटिया ओफर देते रहती हो क्या?